दोस्तों बहुत समय पहली की बात है एक बादिसा था जो बहुत ही हावस परस्थ था उसके महल में बहुत से होबसूरत अवरते थी लाइकन जब भी वा किसी होबसूरत अवरत को देखता तो उसे पाने की कोशिस करता एक दिन बादिसा अपने महल के छट पर टहल रहा था ट टहलते टहलते उसकी नजर महल के नजदीक घर की छट पर पड़ी जिस पर एक बहुत ही खुबसूरत अवरत कपड़े सुखा रही थी बादिसाह उसे देखते ही उसका आसिक हो गया उसने अपनी बांदी को बुला कर पूछा ये किसकी बीबी है बांदी ने कहा बादिसाह सल लाया फिरोज हाजिर हुआ तो बादिसाह ने उससे कहा फिरोज हमारा एक काम है हमारा ये खत फला मुलक के बादिसाह को देयाओ और इसका जवाब भी उनसे लेते आना फिरोज उस खत को लेकर घर वापस चला गया और खत को अपने टकिये के नीचे रख दिया और सफर का सामान तयार किया रात घर में गुजारी और सुबह होते ही मंचली मक्सूत पर रवान हो गया इस बात से लाइलम की बादसाः ने उसके साथ क्या चाल चली है इधर जैसे ही फिरोज नजर से ओज्छल बादसाह चुपके से फिरोज के घर पहुचा और आहिस्ता से फिरोज के घर का दर्वाजा खट खटाया फिरोज की बीबी ने कहा कौन बादसाह ने कहा मैं बादसाह हूं तुम्हारे सोहर का मालिक तो उसने दर्वाजा खोला बादसाह अंदर आकर बैठ गया फिरोज की बी बादसाह का मतलब समझ कर कहा मैं अल्ला की पना चाहती हूं आपके इस तरह आने से जिसमें मुझे कोई भलाई नजर नहीं आती बादसाह ने गुस्से में कहा ए लड़की क्या कह रही हो तुम सायद तुमने मुझे पहचाना नहीं मैं बादसाह हूं तुम्हारे सोहर का मालि फिरोज की बीबी ने कहा बादसा सलामत मैं जानते हूं कि आप ही बादसा हैं लेकिन बुजरुक कह गये हैं कि सेर को अगर्ची जितनी ही भूक लगी हो वा मुर्दार तो नहीं खाना सुरू कर देता और कहा बादसा सलामत तुम उस कटोरे में पानी पीने आये हो जिसमें त पुते ने पानी पिया है बादसा उस अवरत की बात से बड़ा सर्मसार हुआ और उसको छोड़कर वापस चला गया लेकिन अपना चपल वहीं भूल गया ये सब तो बादसा की तरफ से हुआ अब फिरोज को आधे रास्ती में याद आया कि जो खत बादसा ने उसे दिया वह तो घर पर ही छोड़ाया उसने घोड़े को तेजी से वापस मोड़ा और अपने घर की तरफ लपका फिरोज अपने घर पहुचा तो तकीये के नीचे से खत निकालते वक उसकी नजर पलंग के नीचे पड़े बादसा के चपल पर पड़ी जो वह जल्दी में भूल गय फिरोज का सर चक्रा कर रह गया और वह समझ गया कि बादसाह ने उसे सिर्फ इसलिए भेजा था ताकि वह अपना मतलब पूरा कर सके फिरोज किसी को कुछ बताए बगएर चुप चाप घर से निकला खत लेकर वह चल पड़ा और काम खतम करने के बाद बादसाह के पास वा खरीद लिए घर पहुचकर वीवी को सलाम किया और कहा चलो तुम्हारे मैके चलते हैं वीवी ने पूछा ये सब क्या है फिरोज ने कहा बादसाह ने इनाम दिया है और मैं चाहता हूँ कि तुम ये पहन कर अपने घर वालों को भी दिखाओ बीबी ने कहा जैसा आप चाह कर वापस आ गया एक महीना गुजरने के बावजूद ना बीबी का पूछा और ना ही उसको वापस बुलाया फिर कुछ दिन बाद उसके साले उससे मिलने आये और उनसे कहा आप हमें मेरी बहन से गुस्से और नाराजिगे की वजह बताएं या फिर हम आपको काजी के सामन पेस करेंगे फिरोज ने कहा अगर तुम चाहो तो कर लो लेकिन मेरे जिम में उसका ऐसा कोई हक बाके नहीं जो मैंने अदा ना किया हो वो लोग अपना कैस काजी के पास ले गए तो काजी ने फिरोज को बुलाया काजी उस वक्त बादसाह के पास बैठा हुआ था लड़ में मीठे पानी का कुवा इस आदमी के हवाले में दिया था तो इस आदमी ने हमारा बाग उजाड दिया सारे फल खा लिए दरक्त काट दिये और कुएं को खराब करके बंद कर दिया काजी फिरोज की तरफ मतवज्य होकर पूछा हा तो लड़के तुम क्या कहते हो इस बा बाग मुझे दिया गया था वो बाग उससे बेहतर हालात में मैंने उसे वापस किया है काजी ने पूछा क्या इसने बाग तुम्हारे हवाले वैसे ही हालत में वापस कर दिया है जैसा पहले था उन्होंने कहा हाँ वैसे ही हालत में वापस किया है लेकिन हम उनसे बाग वा की इसलिए छोड़ा कि एक दिन जब मैं बाग में आया तो उसमें मैंने सेर की पंजो की निसान देखे तो मुझे खौफ हुआ कि सेर मुझे खाज आएगा इसलिए सेर के इक्राम की वजह से मैंने बाग में जाना बंद कर दिया बादसाह जो टेक लगाए हुए ये सब कुछ सुन रहा था उठकर बैठ गया और कहा फिरोज अपनी बाग की तरफ मुतमाइन होकर जाओ अल्लह की कसम इसमें कोई सक नहीं कि सेर तुम्हारे बाग आया था लेकिन वह वहाँ पर ना तो कोई असर छोड़ सका ना कोई पत्ता तोड़ सका और ना ही कोई फल खा सका वह व फिरोज अपने घर लोट आया और अपनी बीबी को भी वापस ले आया ना तो काजी को पता चला और ना ही किसी और को कि आखिर माजरा क्या है क्या खोब बहतर है अपने अहलो अयाल के राज को छुपाना दोस्तों हमेशा लोगों की इज़त आबरू की हिफाज़त करें द अगर वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना